ये MI का redmi 6a model है और इस फ़ोन में नेटवर्क का इशू है। इसमें 2G network बराबर आ रही है, यहाँ एयरटेल भी लिख रहा है और यहाँ नेटवर्क भी फुल है, बट इस फ़ोन में 4G network बिल्कुल नहीं आती है और जियो सिम बिल्कुल वर्क ही नहीं करती है इस फ़ोन में, और इंटरनेट भी नहीं चल रहा है इस फ़ोन में। यहाँ मैंने इंटरनेट को खोला और यहाँ यूट्यूब पे देख रहे हैं और यहाँ यूट्यूब भी नहीं चल रहा है। यहाँ पे लिख रहा है नो इंटरनेट कनेक्शन। तो इसका सेटिंग चेक कर लेते हैं एक बार। इसका नेटवर्क सेटिंग में यहाँ डुअल 4G 1 है, डेटा रोमिंग भी 1 है और यहाँ वोल्टी भी इनेबल है। एक बार नेटवर्क सेटिंग को मैनुअली सर्च करके देख लेते हैं क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ लिस्ट शो हो रही है, यहाँ एयरटेल 4G लिख रहा है, उसे सिलेक्ट करने पर रजिस्टर्ड और नेटवर्क लिख रहा है, बट फिर भी 4G network नहीं आया और इंटरनेट भी लिख रहा है ऑफलाइन। तो अब इस फ़ोन को खोलकर नेटवर्क प्रॉब्लम को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम सिम को निकाल लेते हैं और हैंडसेट को खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पार्ट्स भी बिल्कुल क्लीन है, यहाँ पे कोई छेड़खानी नहीं है। तो सबसे पहले हमें नेटवर्क एंटीना को चेक करना होगा, यहाँ ठीक है या नहीं। तो इसके लिए मल्टीमीटर से हम चेक करेंगे इसको। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी में उन्हें सेट कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ बीप का साउंड आ रहा है, इसका मतलब ये नेटवर्क एंटीना ठीक है। अब इसकी पार्ट्स को चेक कर लेते हैं। इसकी पार्ट्स भी बिल्कुल ठीक है, यहाँ भी बीप कर रही है, इसमें भी कोई इशू नहीं है। अब हम नेटवर्क सेक्शन में लगे कंपोनेंट्स को चेक करेंगे। तो सबसे पहले इस ढक्कन को हटा लेते हैं और आपको फ़ोन ऑन ही रखना है ताकि इसमें वोल्ट चेक हो सके। तो वोल्ट चेक करने के लिए हमें सबसे पहले मीटर को वोल्ट में सेट करना होगा। मैंने मीटर को पहले ही सेट कर लिया है।
और इस IC में यहाँ पर वोल्ट आ रही है 3.7 के करीब। एक बार जूम करके चेक करते हैं। यहाँ पे 3.7 वोल्ट आना चाहिए। देखिए 3.7 वोल्ट आ रही है। ये IC का इनपुट वोल्ट है, ये IC का इनपुट वोल्ट नहीं आ रही है। यहाँ पे भी 3.7 के करीब वोल्ट आना चाहिए। और IC का आउटपुट वोल्ट भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पे भी वोल्ट नहीं आ रही है। हमें इस फ़ोन में IC में इनपुट वोल्ट सप्लाई देना होगा, तभी फ़ोन में 4G network का प्रॉब्लम सॉल्व होगा। यहाँ से एक जंपर उठाना है और बैटरी कनेक्टर के पॉजिटिव साइड में मार देना है। इसके लिए एक रेजिस्टेंस की ज़रूरत होगी 100 से लेकर 150 kV के बीच, ताकि इस फ़ोन का IC damage ना हो सके। कहा कि बैटरी में ज़्यादा वोल्ट आती है, जिसकी वजह से ये इस फ़ोन की IC damage हो सकती है। फ़िलहाल मेरे पास कोई IC resistance नहीं है, इसीलिए बोर्ड में कहीं दूसरे जगह से पावर सप्लाई दूंगा। यहाँ एक रेजिस्टेंस है, इसमें 3.7 के करीब वोल्ट आता है। मैं इसे एक बार चेक करके भी दिखा दूंगा। इसके लिए हम फ़ोन को ऑन ही रखना होगा और इसे हम मल्टीमीटर से एक बार चेक करके दिखा देते हैं। यहाँ पे 3.7 के आसपास वोल्ट आ रहा है, तो हम यहीं इसी रेजिस्टेंस से जंपर करने वाले हैं। जंपर करने से पहले फ़ोन से बैटरी को रिमूव कर लेना है ताकि बोर्ड शॉर्ट ना हो जाए जंपर करते समय। हम इस तरह से एक जंपर को ले लेते हैं और यहाँ से थोड़ा पेस्ट लगा दिए। जंपर थोड़ा ध्यान से करना है ताकि इधर उधर शॉर्ट ना हो जाए, इससे बोर्ड में प्रॉब्लम आ सकती है। और मैं यहाँ भी जंपर कर दिया। अब मेरे फ़ोन में जंपर कंप्लीट हो गई है। अब हम फ़ोन में सिम को इंसर्ट कर देंगे और फ़ोन को ऑन करके देखेंगे। मैंने फ़ोन को सिम लगा दिया और फ़ोन को ऑन करके देखते हैं।
देखिए दोस्तों, यहाँ 4G आ गया है और वोल्टी भी लिख के आ रहा है। एक बार दिखा देते हैं बढ़िया से। देखिए यहाँ नेटवर्क भी फुल है और ये 4G लिख रहा है और यहाँ वोल्टी भी लिख रहा है। अब एक बार नेट चला के देख लेते हैं नेट चल रहा है या नहीं। देखिए दोस्तों, यहाँ नेट भी चल रहा है, यानी कि मेरा जो 4G network का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुकी है। अब एक बार जंपर को हटा के देख लेते हैं कि नेटवर्क अभी भी रहता है या भाग जाता है। तो मैंने यहाँ जंपर हटा लिया, अभी भी नेटवर्क दिख रहा है, लेकिन ये फॉल्स नेटवर्क हो सकता है। यूट्यूब नहीं चल रहा है। एक बार फ़ोन को फ्लाइट मोड में करके देखते हैं। ये फ्लाइट मोड से हटने के बाद अभी ऑफलाइन बता रहा है और नेटवर्क भी नहीं आया। और फिर से हम जंपर को कर लेते हैं एक बार। देखिए दोस्तों, जंपर करते ही ऑटोमेटिक टावर आ गया। तो आपको भी इस तरह से जंपर कर लेना है और ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।